Hi friends, welcome to study connection. One word substitution के Series 7 में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Words written on tomb. Tomb मतलब होता है कब्र या समाधि। तो जहाँ पर समाधि के ऊपर लिखे होते हैं वर्ड्स उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शंस हैं एपिटाफ, एपिलॉग, एपिटमी या एपिस्टल। तो हमारा आंसर है एपिटाफ, जिसे हम समाधि लेख भी कहते हैं। नेक्स्ट है एपिलॉग, उपसंहार। जैसे हम ऐसे लिखते थे तो लास्ट में उपसंहार लिखते थे, एक छोटा सा स्पीच। नेक्स्ट है एपिटमी। एपिटमी का मतलब होता है जैसे प्रतीक या प्रतिमान। For example, he is the epitome of modern young man. Next है एपिस्टल, जिसे हम धर्मपत्र भी कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है study of man. मानव जाति के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं जूलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, एकियोलॉजी या एटिमोलॉजी। तो हमारा आंसर है एंथ्रोपोलॉजी। इसे हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि the study of animals is called zoology and the study of plants is called botany. Next है archaeology, a study of ancient things. जहाँ पर हम पुरानी चीज़ों का अध्ययन करते हैं तो वो होगा एकियोलॉजी। नेक्स्ट है एटिमोलॉजी, जहाँ पर हम शब्द व्युत्पत्ति का अध्ययन करते हैं कि ये शब्द कहाँ से आया और उसके विकास कैसा हुआ, तो उसे हम कहेंगे एटिमोलॉजी। ओके, नेक्स्ट है belief in more than one god. एक से अधिक भगवान पर विश्वास रखने को क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं पॉलीथिज्म, मोनोथिज्म, ब्लास्फेमी या थीस्ट। तो हमारा आंसर है पॉलीथिज्म। फ्रेंड्स, पॉली मतलब होता है बहुत सारा एंड थीज्म मतलब होता है ये गॉड से रिलेटेड है। जहाँ पर भी थियो, थीज्म वर्ड आ जाता है वो गॉड से रिलेटेड होता है। नेक्स्ट है monotheism, belief in only one god, that is called monotheism. Next है ब्लास्फेमी, मतलब ईश्वर की निंदा करना, ईश्वरीय निंदा जिसे कहते हैं, तो वो होगा ब्लास्फेमी। नेक्स्ट है थीस्ट, इसका मतलब होता है आस्तिक, जो भगवान पर विश्वास रखता है उसे कहते हैं आस्तिक। ओके, नेक्स्ट है a disease spreads in locality. एक ऐसी बीमारी जो एक लोकेलिटी तक फैली होती है उसे क्या कहते हैं? तो हमारे ऑप्शंस हैं पेंडेमिक, एंडेमिक या एपिडेमिक। तो हमारा आंसर है एंडेमिक। ये है पेन। पेन का मतलब होता है ऑल, तो जो सर्वव्यापी या विश्वव्यापी जो महामारी होती है उसे हम कहेंगे पेंडेमिक। और ये एपिडेमिक जो होता है वो संक्रामक महामारी के जैसी होती है, एक ही समय में बहुत सारे लोग इफेक्टेड हो जाते हैं इससे।
ओके, नेक्स्ट है a man whose wife has died, जिसकी पत्नी मर गई है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे hindi में हम विधुर कहते हैं। तो ये है उसका आंसर विडोवर। और जिसकी पत्नी, सॉरी, जिसका पति मर गया हो ऐसी पत्नी को हम कहते हैं विधवा, तो वो है विडो। नेक्स्ट है पॉलीगैमी, जिसके एक से अधिक पति होते हैं या एक ऐसा पति जिसका एक से अधिक पत्नी होती है तो उसे पॉलीगैमी कहते हैं। नेक्स्ट है बाईगैमी, जिसके दो हस्बैंड या दो वाइफ हो उसे हम बाईगैमी कहते हैं। बाई मतलब होता है दो एंड पॉली मतलब होता है बहुत सारा। ओके, नेक्स्ट है a person who makes love without any serious attention, एक ऐसा पर्सन जो हमेशा फ्लर्ट करते रहता है वुमेन्स के साथ, तो उसे कहते हैं हम फिलेंड्रा। हमारे ऑप्शंस हैं रोमियो, गून, फ्रीक। रोमियो हम यूँ ही कह देते हैं, गून मतलब होता है गुंडा, फ्रीक मतलब होता है सनकी, तो हमारा आंसर है फिलेंड्रा। ओके, नेक्स्ट है the study of ancient writing and inscriptions, तो इसके ऑप्शंस हैं अकॉस्टिक्स, एंटीमोलॉजी, इकोलॉजी या पैलियोग्राफी। तो इसका आंसर है पैलियोग्राफी। जहाँ पर हम पुरातत्व लेख का अध्ययन करते हैं, जो प्राचीन जो लेख होती हैं जो हम पत्थरों पर लिखते थे उसका अध्ययन करते हैं, तो उसे हम कहेंगे पैलियोग्राफी। अकॉस्टिक्स क्या होता है? The study of sounds, sounds का जहाँ अध्ययन करते हैं तो उसे हम कहते हैं एकॉस्टिक्स। एंटीमोलॉजी हमने डिस्कस किया था। Study of insects, ecology ये भी हमने डिस्कस किया था। तो जहाँ पर हम जीव जंतु और उसके आपस के जो सराउंडिंग्स हैं उनके संबंधों का अध्ययन करते हैं तो उसे हम कहते हैं इकोलॉजी। ओके, नेक्स्ट है one who is brilliant performer on stage, जो स्टेज में बहुत ब्रिलियंट परफॉर्मर होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहते हैं वर्टुओसो। वर्टुओसो यानी गुणी कलाकार या दक्ष। नेक्स्ट है ऑप्शंस भी देख लेते हैं। एक्सट्रीम प्री, इसका अर्थ होता है बिना तैयारी का। जैसे हमें बिना तैयारी का स्पीच देना होता है तो वो स्पीच कहलाएगा एक्सट्रीम प्री। नेक्स्ट है ट्रूएंट। ट्रूएंट यानी वो होते हैं, वो स्टूडेंट होते हैं जो बिना छुट्टी लिए भाग जाते हैं तो उसे कहते हैं ट्रूएंट। नेक्स्ट है मैडन। मैडन मतलब होता है प्रथम, या जो अनमैरिड गर्ल होती हैं उनको भी कहते हैं मैडन। ओके, तो नेक्स्ट है the technique of communication by signs made with the fingers is called, जहाँ पर हम सांकेतिक भाषा का प्रयोग करते हैं समझाने के लिए तो उसे क्या कहते हैं? तो उसका आंसर है डेक्टिलोलॉजी, ये थर्ड वन डेक्टिलोलॉजी। तो इसके ऑप्शंस भी देख लेते हैं। एथनोलॉजी, जहाँ पर हम मानव जाति का अध्ययन करते हैं उसे कहते हैं एथनोलॉजी। नेक्स्ट है इथोलॉजी, जहाँ पर एनिमल बिहेवियर्स का अध्ययन करते हैं उसे कहते हैं एथोलॉजी। नेक्स्ट है एटिमोलॉजी, इसे हमने पढ़ा था कि शब्द के बारे में पढ़ते हैं कि उसकी व्युत्पत्ति कहाँ से हुई थी और उसका विकास कैसे हो रहा है, तो उसे कहते हैं एटिमोलॉजी।
ओके, नेक्स्ट है the animal of particular region. एक पर्टिकुलर रीजन्स में जो एनिमल्स होते हैं उसे क्या कहते हैं? तो हमारा आंसर है fauna. Flora and fauna. Flora क्या होते हैं? The plant of particular region, जहाँ पर पर्टिकुलर रीजन में जो प्लांट होते हैं उसे हम कहते हैं फ्लोरा। फ्लोरा यूज़ होता है प्लांट के लिए एंड फौना यूज़ होता है एनिमल्स के लिए। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक कर लीजिए और मोर अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.